नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से pk advance psycho YouTube channel पर। दोस्तों, कल जो मुख्यमंत्री के द्वारा जो घोषणा हुई थी उसमें एक समस्या हमारे लिए क्रिएट हो चुकी है कि अब हमारे सामने तीन चीज़ें हमारे सामने आ चुकी हैं। रीट भी आ चुकी है, grade 2nd भी आ चुकी है और grade 1st भी आ चुकी है। तो इन तीनों की तैयारी हम कैसे करें, किसकी तैयारी करें, किसको छोड़ें, किसको पकड़ें, ये समस्या सभी विद्यार्थियों के सामने है। तो उसी समस्या का समाधान करने के लिए ये एक छोटी सी क्लास मैंने आपके लिए बनाई है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें आगे की सारी इन्फॉर्मेशन आपको मोटिव करने के लिए। और साढ़े सात पर हमारी लाइव क्लास होती है साइकोलॉजी से संबंधित, तो उसको भी अटेंड करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक आप सभी कर लें। तो आप चर्चा करते हैं तैयारी हम किसकी करें। देखिए, तीन चीज़ें हमारे सामने हैं। एक तो है रीट, जिसकी घोषणा अभी कल ही सीएम महोदय द्वारा की गई है। आप सभी को पता है, इसकी डेट भी आ गई है, 14 से और 15 मई दोनों में ये एग्ज़ाम होनी है। दूसरा है, कुछ विद्यार्थी grade 2nd की तैयारी कर रहे थे, कुछ फर्स्ट की तैयारी पहले से ही कर रहे थे। ये दोनों की तैयारी अभी चल रही थी, लेकिन जैसे ही ये जो कल घोषणा हुई है उसके सामने बहुत सारा कन्फ्यूजन हमारे सामने आ चुका है कि हम तैयारी करें तो करें किसकी। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं, मैं केवल आपको सलाह मार्गदर्शन देने के लिए मैंने आपको बनाया। सलाह आप माने या ना माने, लेकिन मैं आपको बता दूं, डिसीजन स्वयं विद्यार्थी का होता है, डिसीजन स्वयं स्टूडेंट का होता है। वो जो जैसा चाहेगा वैसा करेगा, लेकिन एक हमारा दायित्व है कि हम आपको थोड़ा सा मार्गदर्शन दें, थोड़ी सी आपकी जो समस्याएं हैं उनके बारे में बताएं। विद्यार्थी ने पूछा, इसी कारण से मैं ये वीडियो आपके लिए बनाया है। देखिए, कुछ चीज़ें मैं आपके सामने लेकर आया हूँ। देखो, कुछ शर्तें हैं, कुछ समस्याएं हैं, वो समस्याएं आप एक बार देखें। देखो, समस्याएं क्या है कि लेवल 1 के जो विद्यार्थी हैं उनको तो शायद समस्या नहीं होनी चाहिए, क्योंकि उनके पास केवल और केवल एक ही जरिया है, रीट। केवल और केवल क्या जरिया है उनके पास, रीट। और रीट में भी क्या, एल वन। रीट में भी क्या, एल वन की वो तैयारी कर सकते हैं। तो ये जो विद्यार्थी हैं जो केवल बी एस टी सी जिन्होंने किया है, डी एल एड जिन्होंने किया है, वो केवल किसकी तैयारी में जुड़े जाएँ, रीट की तैयारी में जुड़ जाएँ। पुनः देखो, मैं आपको बता दूं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि अभी अभी आपने रीट की एग्ज़ाम दी है, अच्छे से उसकी तैयारी की है और उसके समय हमें, उसके लिए हमें काफ़ी समय मिला, इतना समय शायद हमें कभी नहीं मिल पाएगा। तो आप सभी की तैयारी पहले से ही है और उसे बेहतर बनाने के लिए आप अभी से उसको तैयारी को चालू कर दें और निरंतर रूप से अपना जो अपना अध्ययन कार्य है वो चालू करें बिना किसी कन्फ्यूज़न के। इनको तो कोई कन्फ्यूज़न है ही नहीं है पहले वालों को कि किसकी हम तैयारी करें, तो लेवल वन के लिए तो केवल रीट ही बचती है, तो रीट की तैयारी के लिए वो लग जाएं और बेहतरीन मौका आपके लिए तुरंत आपको गवर्नमेंट ने दिया है, ऐसा मौका नहीं मिलेगा। अभी एग्जाम हुई है, तुरंत दो महीने बाद आपको फिर एक एग्ज़ाम गवर्नमेंट करा रही है, तो ये आपके लिए बेहतर मौ-, बेहतरीन मौका है, इसको आप नहीं छोड़ें। तो इनकी समस्या तो हमें समस्या नहीं लगी। दूसरी है जो बिल्कुल न्यू स्टूडेंट्स हैं, जो बिल्कुल न्यू स्टूडेंट्स हैं अर्थात जिन्होंने हाल ही में बीएड किया है, वो क्या करें? उनके लिए एक समस्या है कि सर हम रीट की तैयारी करें या सेकंड ग्रेड की तैयारी करें, या जिन्होंने मास्टर डिग्री ले रखी है वो फर्स्ट ग्रेड की करें, किसकी तैयारी करें? तो देखिए दोस्तों, सबका अपना अपना मंतव्य है और मैं भी अपना मंतव्य आपके सामने ही शेयर कर रहा हूँ, बाकी आप सभी की इच्छा है उसी को आपको करना चाहिए जिसमें हमारा इंटरेस्ट हो। तो मैं आपके लिए यहाँ पर जो बिल्कुल न्यू स्टूडेंट्स हैं उनके लिए कहूँगा कि उनका जैसा इंटरेस्ट वो तो कार्य करें ही, मैं आपसे कहूँगा कि वो निश्चित रूप से रीट की तैयारी में लग जाएं। जो बिल्कुल न्यू स्टूडेंट हैं जिनका अभी बीएड किया है वो न्यू रीट की तैयारी में लग जाएं। कारण क्या है, मैं आपसे रीट की के लिए क्यों कह रहा हूँ, इसका भी मैं आपको कारण बता देता हूँ क्यों। क्योंकि देखिए ये सभी मानते हैं कि जो हमारी एग्ज़ाम सबसे पहले होती है उसकी तैयारी हमें करनी होती है। तो अभी तो हमारे सामने डेट आई है कौन सी, चौदह और पंद्रह मई, और इसी को टारगेट करके हमें पढ़ना है। grade 2nd grade 1st की कोई अभी विज्ञप्ति नहीं आई है, कोई उसकी डेट नहीं आई है। तो जो न्यू स्टूडेंट हैं उनको बिल्कुल जो रीट की vacancy जो घोषित हो चुकी है कल, उसके बारे में ध्यान में रखकर उन्हें चौदह और पंद्रह मई को टारगेट बनाकर निश्चित रूप से रीट की तैयारी करनी चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। बाकी आप सभी का डिसीजन है, आप सभी समझदार हैं, आप क्या कैसे उसको टैकल करते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो रीट की जो vacancy चौदह पंद्रह मई की एग्ज़ाम है और जो न्यू स्टूडेंट है उनके लिए ये एक बेहतरीन मौका है, तुरंत वो इसमें लग जाएं। हाँ, इसके बाद में ज़्यादा आपको समय और नहीं मिलने वाला, ये भी मैं आपको बता दूँ। जब आपको grade 2nd और फर्स्ट के लिए आपको ज़्यादा समय नहीं मिलेगा, जैसे ही एग्ज़ाम होती है कंप्लीट तुरंत उसके बाद में वो एग्ज़ाम करा दी जाएगी। इसलिए आप पहले किसकी तैयारी करें, रीट की तैयारी करें जो न्यू स्टूडेंट्स हैं। आगे मैं चर्चा करता हूँ तीसरे, तीसरे में देखो, तीसरी जो स्थिति बनी हुई है कि रीट का तो मन था हमारा तैयारी करने का, किसका मन था, रीट का मन था, लेकिन विकल्प नहीं होने पर फर्स्ट और सेकंड ग्रेड की करनी पड़ रही थी। अर्थात जैसे ही कुछ विद्यार्थियों ने रीट की एग्ज़ाम दी, अभी रीट की एग्ज़ाम हुई थी, आप सभी को पता है छब्बीस सितंबर को हुई थी, और उसके बाद में कुछ विद्यार्थी ने अच्छा किया, वो निश्चित रूप से सफल होंगे, सक्सेस होंगे वो निश्चित रूप से, लेकिन कुछ विद्यार्थी उसमें अच्छा नहीं कर पाए, वो थोड़े से मार्क्स में पिछड़ गए। तो ऐसे विद्यार्थियों को मन था कि एक बार और रीट आ जाए, दोबारा हम उसकी तैयारी कर लें। तो देखो गवर्नमेंट ने आपकी सुनी और पुनः पुनः दोबारा रीट की वैकेंसी की घोषणा कर दी है और उसकी डेट भी आपको दे दी है। आपको बार बार बता रहा हूँ, उसकी डेट भी आ चुकी है। तो ऐसे विद्यार्थी जिनका रीट का मन था लेकिन विकल्प नहीं होने पर फर्स्ट और सेकंड की ग्रेड की तैयारी करनी पड़ रही थी, तो उनके लिए भी एक बेहतरीन मौका है। पुनः रीट की एग्जाम आ चुकी है और आप जो आपकी तैयारी थी उसी को आप कंटिन्यू करें और निश्चित रूप से आप उसमें अब की बार अच्छा प्रयास करोगे तो निश्चित रूप से सफल होंगे। तो ये भी एक स्थिति खतरनाक वाली थी बच्चों के सामने कि सर हमारे रीट का एग्जाम अब की बार अच्छा नहीं हुआ, लेकिन हम प्रयास करेंगे कि इस बार अच्छा हो। दोबारा आपके लिए वैकेंसी आ चुकी है और आप उसमें बिल्कुल अभी से लग जाएं। ये नहीं सोचें कि रीट की एग्ज़ाम में कितने पेपर होंगे, क्या होगा क्या नहीं होगा, ये पात्रता ही परीक्षा रहेगी या फिर इसके बाद एक परीक्षा और होगी, ये चौदह और पंद्रह मई की डेट दो बार क्यों दी है, ये सारी चीज़ आपके लिए नहीं है। ये सारी चीज़ किसके लिए है? ये सारी चीज़ गवर्नमेंट के लिए है। गवर्नमेंट क्या डिसीजन करती है वो उनका होगा। आपका तो एक ही कार्य है, एक ही कर्म है और वो है आपका अध्ययन करना। आपको तो निरंतर रूप से आप अभी से एग्जाम के लिए तैयार हो जाएं, प्रिपेयर हो जाएं। एग्जाम डेट आपकी घोषित हो चुकी है, ज़्यादा समय नहीं है, तो आप निश्चित रूप से इस कार्य में लग जाए जिनकी ये स्थिति है। अब देखो अगली जो स्थिति है, देखो grade 1st और सेकंड की कर रहे थे और लास्ट रीट की परीक्षा भी दी है, ये भी एक समस्या ही है। देखो मैंने बहुत आ, सोच समझ कर इन सारी चीज़ों को लिया है कि आपने जैसे ही रीट की एग्ज़ाम दी, रीट की एग्ज़ाम आपने अभी दी थी 26 सितंबर को 2021 में, और उसके बाद में आपने उसमें अच्छे मार्क्स हासिल किए या नहीं किए ये एक अलग बात है, लेकिन आपने तुरंत उसके बाद में grade 1st की या grade 2nd की, दोनों में से किसी एक की तैयारी आपने निश्चित रूप से स्टार्ट कर दी होगी, नहीं करी तो आपको करनी चाहिए थी, ठीक है, आपने कर दी। अब ये समस्या आ गई, दोबारा रीट आ गई, तो हम किसकी तैयारी करें? तो देखो मेरा मानना ये है, जिन्होंने पहले रीट दे दी है, पहले रीट जो दे चुके हैं, जिन्होंने रीट की एग्ज़ाम दी है और वो अब सेकंड ग्रेड या फर्स्ट ग्रेड की तैयारी में दो ढाई महीने दो ढाई महीने से बिल्कुल उसमें लगे हुए हैं तल्लीनता से, तो मेरा ये मानना है कि वो जिसकी तैयारी कर रहे हैं, grade 2nd करने वाले grade 2nd में ही लगे रहें, grade 1st की करने वाले grade 1st में ही लगे रहें, क्योंकि दो ढाई महीने का उन्होंने समय दिया है। दूसरा, जैसे ही ये विज्ञप्ति आती है, आप सभी को पता है एग्जाम डेट, जैसे ही ये विज्ञप्ति आती है तो दो महीने पहले हम इनको बिल्कुल रख देंगे और रीट के लिए बिल्कुल तत्पर हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि काफ़ी कुछ सिलेबस इनसे मिलता जुलता ही है आपस में, तो उसके बाद में हम क्या पढ़ेंगे, थोड़ा थोड़ा समय निकाल कर, जैसे एक दो घंटे हमने डेली निकाल लिया और उसमें रीट के जो एक्स्ट्रा टॉपिक्स हैं उनको हम पढ़ेंगे, बाकी तैयारी इनकी हम जारी रखेंगे। लेकिन जैसे ही ये एग्जाम आती है, पहले ये एग्जाम आती है रीट की और यही आएगी पहले एग्जाम, तो ये एग्जाम आती है तो इससे हम दो महीने पहले हम इनको थोड़ा सा स्टॉप करेंगे और रीट पर बिल्कुल फोकस करेंगे ताकि इस रीट की तैयारी हो जाए और हमारी सेकंड ग्रेड की अभी हमें किसको करनी है, इसी की करनी है जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं। तो जिन्होंने पहले रीट दी है और वो फर्स्ट और सेकंड ग्रेड की तैयारी में लग चुके थे, तो उन्हें उसी तैयारी को कंटिन्यू रखना है। साथ के साथ में रीट के जो कुछ टॉपिक्स एक्स्ट्रा हैं उनके बारे में आप समय निकाल कर एक दो घंटे आप देख लें और रीट से एक डेढ़ दो महीने पहले आप बिल्कुल रीट के लिए बिल्कुल पूरा फोकस करें, उसका ध्यान दें, तो निश्चित रूप से आपकी तीनों की प्रिपरेशन जो आप चल रही है, आप सेकंड ग्रेड की कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि तीनों की हम कर सकते हैं, लेकिन कुछ ना कुछ सिलेबस हमारे यहाँ मिलता है। देखो हमें एस एस पढ़नी है तो पढ़नी है, हमें आपकी जो सब्जेक्ट है आपको सब्जेक्ट आपकी पढ़नी है। बात रही लैंग्वेज की, तो लैंग्वेज देखो ज़्यादा इतना टफ लेवल नहीं है रीट का, तो जो लैंग्वेज वाले हैं उनके लिए तो आसान है, वो सब कुछ उनका एक जैसा हो गया। तो जो कुछ जैसे साइंस के विद्यार्थी उनके लिए थोड़ा सा लैंग्वेज का फ़र्क पड़ेगा, तो वो जो साइंस के विद्यार्थी वो सेकंड ग्रेड की तैयारी कर सकते हैं निश्चित रूप से। अभी जो लगे हुए हैं सेकंड ग्रेड में उनको सेकंड ग्रेड की ही करनी चाहिए, या जो फर्स्ट ग्रेड में लगे हुए हैं उनको फर्स्ट ग्रेड की ही करनी चाहिए। रीट के जो टॉपिक अलग है उनको समय देकर थोड़ा सा निकाल लेना चाहिए, इतना सा समय हमारे पास निकल सकता है, अभी हमारे पास समय है। तो ये दोस्तों आपकी कन्फ्यूजन, काफ़ी सारी कन्फ्यूजन थी कि हम किसकी तैयारी करें, तो मैंने सभी की जो स्थितियाँ हैं वो आपको लिए कि लेवल वन वालों के लिए जो नए स्टूडेंट वो क्या करें, रीट का जो पहले अच्छा नहीं कर पाए हैं वो अब क्या करें, और जो पहले से सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं वो अब क्या करें। चारों स्थिति मैंने आपको बताई है। ऐसे ही अभी मैं इससे संबंधित और सारे बहुत सारे विकल्प आपके सामने रखूँगा, तो आप ये सारी चीज़ें जानने के लिए और कौन-कौन से टॉपिक्स इन सब्जेक्ट सिलेबस में अलग-अलग है उनको जानने के लिए आप हमारे चैनल को लगातार जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें ज़रूर आप, ताकि आपके पास जैसे मैं क्लास बनाऊँ आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो ये हमारे क्लास का उद्देश्य था कि हम REET grade first grade second में से किसकी तैयारी हम सुनिश्चित करें ताकि हमें आगे समझ नहीं आए। मैं आपसे बार-बार कहता हूँ, आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है कि रीट पात्रता है या नहीं है, रीट के बाद कितनी एग्जाम होगी, ये आपका विषय नहीं है, ये गवर्नमेंट का विषय है। ठीक, ये जो चौदह और पंद्रह कुछ विद्यार्थियों का भी इसी प्रश्न आ गया, सर ये चौदह और पंद्रह की दो डेट क्यों दी है, क्या होगा क्या नहीं होगा, ये आपका बिल्कुल मैटर नहीं है। आपका केवल एक ही कार्य है, पढ़ाई करना, पढ़ाई करना, पढ़ाई करना। इसके अलावा आपको कुछ नहीं सोचना है, गवर्नमेंट सोचेगी जो करना है, लेकिन आपका उद्देश्य तो केवल यही है कि हमें से कहीं ना कहीं किसी जगह पर स्टैंड होना है तीनों में से। तो उसके लिए आप एक बेहतरीन प्लानिंग की आवश्यकता हो, इस प्लानिंग को आप स्वयं बनाएं, अभी से बना लें, और मैं लगातार आपको इसी तरह की क्लासेज, इस तरह की प्लानिंग के बारे में आपको मैं बताता रहूँगा। तो आप हमारे चैनल से जुड़े। आप सभी का मित्रों बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.